अब आगे बात करेंगे लेक्चर नंबर थर्ड इसमें आज आपको हम कंडिशनल प्रॉबिल्टी के बारें बताएंगे और इंडिपेंडेंट के कुछ कुछ जो कैसे होते हैं वो सारी बाते बताई जाएगी जरह देखेंगे क्विश्चन जरह समझना यह जही में में आया हुआ है 25 जुलाई 2022 क्विश्चन में क्या कह रहा है जरह समझो एंड बी आर्टू इवेंट्स इस प्रकार हैं कि पीए उकोल टू वन बाई फाइब और पी यूनियन भी आपको दिया है वन बाई टू सुन लेजर अब बिटा यहां पर एक बात क्लियर है इसका फॉर्मल लगाना पड़ेगा कंडिशनल प्रॉबिल्टी अगर भी बार इवेंट होती है तो एक होने की प्रॉबिल्टी तो यहां पर अगर हम ए अपॉन बी बार प्लस का भी बी अपॉन एडैस या बार वही बात है यह बार तो इसकी वैल्यू क्या होगी आपको मालूम है दोनों के इंट्रसेक्शन की प्रॉबिलिटी दोनों के इंट्रसेक्शन की प्रॉबिल्टी डिवाइड में नीचे वाले क्या करने की प्रॉबिल्टी और प्लस इधर वही होगा दोनों का इंट्रसेक्शन ए बार इंट्रसेक्शन ब तो यह formula के according वाला आप देखे दूसरा तीसरा formula की लिस्ट में इस formula को apply करेंगे intersection दूनों के intersection की probability दूसरा पॉर्मला है ए इंटरसेक्षैन भी सुन्तेरों और पेट देगो실 अमयाइब माइनस पी एंटरसेक्षैनाओर ठेख सांटी divide में 1-PA और अब आप calculation कर लीजे value सारी put कर दो आ जाएगा answer लेकिन यह परेशानी है हमारे सामने intersection नहीं दिया हमें union दिया तो कोई बात नहीं हम इस formula से निकाल लेंगे PA union B is equal to PA plus PB और minus का PA intersection B तो यहाँ पर देखो PA union B कितना दिया है पेटा देखो 1 by 2 दिया हुआ है और PA देखें यहाँ पर given है 1 by 3 और PB आपको given है 1 by 5 minus PA intersection B तो यहाँ से कहेंगे PA intersection B is equal to यह इधर transfer होगा 1 by 2 दर जाएगा 1 by 3 plus 1 by 5 और यह 1 by 2 दर transfer हुआ तो minus 1 by 2 LCM लोगे कितना LCM आएगा यहाँ पर इन तीनों में LCM कितना आएगा 30 आएगा तो इसमें 30 का multiply करोगे 30 का multiply करो 3 से cut होगा 10 30 का multiply करोगे 5 से cut होगा 6 30 का multiply करोगे 15 जिसको LCM लेया उससे सब के numerator में multiply कर दीजिए तो यह हो जाएगा 16 16 में 15 गया 1 बटे 30 तो यहाँ पर अब आपको clear करना है यहाँ पर यह बात clear करिए और यह आपको trick बताए थी अगर आपको PA बार अगर आपके सामने 7 by 18 है कुछ भी दिया हो 7 by 11 तो PA आप निकाल सकते हो तुरंद एक trick बताए थी 11 लिख देना नीचे और जो बढ़ा है उसको छोटे को घटा देना 11 में 7 गया चार बात वही है चाहिए आप इससे निकाल के देख लीजे 1- PA वार से वही आएगा अंसर यह आप PA दिया हो तो PA बार भी आ सकता है ठीक है यह आपको अगर मालो PA दिया है और PA बार तो दोनों यह एक ही तरीका है निकालने का यह देखे 1- यह आपका PA बार यानि अगर किसी की probability मालीजे मैंने का 17 अपॉन 20 है एक अकर करने की probability मालीजे हमने का हमें गिवन है तो PA बार बिना आप 1- PA करके निकाल सकते हो आप क्या करना है बस यह 20 टिनोमेटर में लिखना है बड़े में च्छोटे को माइनस कर देना है 20 में 17 माइनस होगा 3 आप चाहे इस से करके देख लीजे पीए बार 1- PA करके देख लीजे वही आएगा 1- 17 by 20 20L से माइगा तो 20 माइनस 70 तो वही चीज़ है तो यहां से बात के लिए रो गई यहां पर हम और यह21- और यह पी बी बार कितना आएगा वो फाइब लिख दीजिए पी देखो फाइब लिख दिया फाइब मैंनस वन प्र वैएफ प्लास जी कितना है मेरे बच्चों पीबी देखो ये आप चाहो तो निकालने लिख सकते हैं यहां पर यह किलिए हो गया यहां पर यह किलिए हो गया कि यह 30 से हमारा रहा है 30 से मागए तो इसमें 30 का मैंटिप्लाइ करो के नुम्रेटर में तो यह 10 हो जाएगा माइनस यह 1 हो गया डिवाइड में यह 4 by 5 रहेगा सुन लीजे इधर भी 30 L से माएगा 30 का मलिप्लाई करोगे 6 माइनस 1 डिवाइड में और यह 2 by 3 यह सब उपर चला गया नीचे मलिप्लाई होगा इस तरीके से तो यह हो गया 9 10 में 1 माइनस होगा 9 डिवाइड में 5 और यह 30 इंटो 4 प्लास और यह हो गया 5 इंटो 3 डिवाइड में 30 इंटो 2 तो यहां से कुछ कैंसिल होगा यहां से कुछ कैंसिल होगा बोलो अगर हम यह कैंसिल करेंगे तो यह कितना होगा 5 6 30 इधर भी 5 6 30 और यहां पर 3 2 6 तो यह अब तो cancel यह दर से भी cancel हो जाएगा 3 3 9 3 2 6 अब यह पता ही कितना होगा इसके बार यह 3 by 8 है इधर 3 by 8 है तो एक काम करेंगे इधर तो सब उपर कट गया इधर नीचे 4 रहेगा तो चाहो तो 1 by 4 common ले लिए 1 by 4 common लोगे तो यह 4 बार चला गया तो यह 3 by 2 हो जाएगा और प्लस का 1 add होगा इसमें जाइड सी बात है इसके बाद आप देख सकते हो यह numerator में 3 इस 2 लोगे तो 2 प्लस यह 2 इदर आएका 2 में 3 एड करोगे 5 और डिवाइड में यह 2 लोगे और 4 इंटू में है तो multiply करोगे 8 तो यहां से clear हो जाना से है कि आपका answer भी पार्ट हो जाएगा देख लीजेगा बहुत आसान है question value put up करनी थी और question solve हो जा रहा है देखे पी अपॉन बी बार द्यान रखे पी अपॉन बी बार और यह प्लस पी बी बाई बार तो यह फॉर्मुला जो आपने अप्लाई किया उस तरीके से किया जाए गया चलिए अब हम आगे आप आज आपको एक नहीं चीज़ सिखाएंग यह conditional probability लिए लिए अब बाई पहले हम अपनी तरफ से आपको बता देते खुश्चन नोट भी करना है सीट में question है वो फिर हम नंबर बताएंगे आपको पहले हम अपनी तरफ से औरल आपको question सिखा देते हैं कैसे होते हैं है चलिए आईए सबसे पहले हैं डालेंगे conditional probability अगया है कि अगया है कि साब प्रतिबंद प्राइकता है कि अगया होगा जरह ध्यार यह प्रतिबंदी प्राइकता भी कह सकते हो कंडीशन का मलब हम यह कह रहे हैं एक होने की probability वैन वी इस अकड़ अगर वी इवेंट हो जाती है तो एक होने क्या करने की probability यह फॉर्मला है और अगर बात करेंगे पी बी बाइए प्रेक्या होगा बोलो इसमें यह हैं यहां पर नीचे वाले क्या करने की probability और डिवाइड में दोनों के इंट्रसेक्शन की probability जड़ा समझेगा इंट्रसेक्शन मलब अगर यह हो जाती है है तो फिर इसके होने की probability क्या होगे चांसे क्या होंगे बढ़ जाएं बढ़ भी सकते घड़ भी सकते ही चेंज हो जाएगा है अब आपको एक हकिकत बता दे वास्तों में जो P a by B लिखा होता है हमने आपको बताया देसेंक Already सेंपल उस्पेस से दिखा रहे हैं यारी कोई चीज़ हो रही है उसके टोटल केसे हो दिश्ट बना दीजे लेकिन अब यह जानते हो पाइब यह उसके सेंपल की तरह करेगा या यही फॉर्मला है जो आमने प्रॉबेडि निकालने का बनाया था po n e upon n s और यहां पर नुमिरेटर में क्या होगा अगर यह हो जाएगा तो इसके कितने हो रहा है तो उसमें इसके कितने केस हैं उसी को इंटरसेक्शन बोलना है सुन यहां और हो रहा है तो उसमें एक ये कितने इसको एंटरसेशन भी बोला जा रहा है अगर आप एस से डिवाईट करोगे और से डिवाइट करोगे नुमरीटर two- fish six hour चैनल वस्तिनों तो यह हमारा क्या हो दाएक बोलो यह फॉरमॉला बन जाएगा पी इंटरस्क्शन इपी प्रॉबयर्टी अगर हम कहेंगे अँगों मुझे ऐंचेंश अट्रसर्फशन भी की फॉबयर्टी निकालने तो इसका फॉर्मॉला होना यह एन नुम möglich geben समझो पी एबाइबी यानि अगर इसको सिंबल है मैंने आपको बता रहें कोई दो इवेंट का नहीं होता है नंबर का डिविजन होता है यहां पर यह जो सिंबल यह बता रहा है कि अगर यह इवेंट हमारी हो जाती है मेरे बच्चो तो इसके होने की प्रॉबिलिटी क्या है एक्जामपल के लिए देखे कल वाली बात को भी हम लेकर आ और आज हमें एक चीज़ आपको बता रहें मैंने का डाइस को फैका जा रहा है लुड़काया जा रहा है कुछ भी क्या दो और उस पर सिक्स नंबर आएगा इसकी प्रॉबिल्टी तो जिसकी प्रॉबिल्टी की बात करें वह केवल एक ही केस है उनली वनकेस जिसकी चन्स पूछा जा रहा है और टोटल केस हमारे सेंपल स्पेस हो गया है तो यहाँ पर क्या है हमने आपको सेंपल स्पेस के टोटल लेलीमेंट शह तो उस पांच नमबर याने की प्रॉबिल्टी ऑगए बूलो गितना हो और यह गया आपका और एटी वन दिवाइड में एन ist Um यह क्यों ढाइक लेकिन आप देखो कंडीशनल प्रॉबिलटीं क्यों कोई क्या आप सर्ड़ीशनल प्रॉब्टी क्या से पैचा सेंपल स्पेस यही हमने कहा कि हमारा क्या नमबर Frage कौन क01 नौग व्यकित और Athlete तो कि फिल्माग लाओ तो आप यह पाँच आ जाएगा तो तो ठीक यह अगर अगर आप कहीं अगर हम यह बोलेंगे चार से बड़ा नंबर का मलब हम यह कल्पना कर रहे हैं चार से बड़ा नंबर आना अब तुम बद़ा पांच तो चार से बड़े नंबर दो ही तो हैं 5 उट 6 तो उन दोनों में से किसी आने का चांस ज्यादा हो जाएगा इसलिए तो कर दो थो प्रोब चाहित है तो यही थे लूख और बढ़ घंडिनल प्रोब्यबिल्टी के मलब रेटं te यह हो जाईगी तो कुसी इवेंट के होने की प्रोब्यबिबिलिटी क्या है इसी को नाम दिया जाता है conditional probability तो यह आपको ध्यान रखना है बेटा जैसे कल मैंने एक question बोला था कि तासी गड़ी है बावंतासी गड़ी अभी आपको दिखा रहे हैं और उस बावंतासी गड़ी से आपने 6 पत्ते निकाले कितने पत्ते निकाले अब question में गिवन गड़ दिया उन 6 पत्तों में चार किंग हैं कितने किंग हैं अब मैं उसमें से एक पत्ता निकाल लाओ वो पत्ता किंग हो गए इसी क्या probability तो हमारी केस कितने हो गए टोटल आपकी तासी गड़ी में जो पैक आप 52 कार्ट्स होता उसमें टोटल नमर आपकार हमारे 52 होते हैं आपने जिश्क है पत्ते ना उनीं में से आप पत्ता निकाल लो अधी चार्ट्स हो गएक प्रकार शिआ हमारे सेंपल स्पेस की तरह काम करें क्योंकि अब हमारे लिए संसार वही है कोई भी पत्ता निगाले आगे उनी 6 में से एक आना है तो वो टोटल केस हो गए 6 और डिवाइड में उसमें किंग के कितने है चार तो यह हो गया दो और चुंबाइ ठ्रिया इस तरीके से होता है वैटर कंडिशनल प्रॉबिल्टी में जो कह रहा है कि हो रहा है तो जो हो रहा है अब उसके केस कितने केस आ रहे हैं बस आप उसका कर लो और टोटल जो हो रहा है डिवाइड कर दिजिए आंसर आ जाएगा अब देखें यह वाल लेकिन नेक्स्ट कल वाली लेक्ष्ट इसमें आपको बताया जाएगा बेज रूल लॉप टोटल प्रॉबिल्टी बेज रूल जब बताते हैं तो समलों कंडिशनल ही ठीक है तो वह सब हो जाएगा लेकिन अभी आज वाली क्लास में आप देखें आपके कैसे विए वाइट बाल्स है और फाइब ब्लैक बॉल्स है कितनी हैं फाइब ब्लैक बॉल्स समझना जितना अच्छे से सुनोगे यह कॉंसेप्ट उतना अच्छा किलियर होगा तुम सवाल लाख लगा लो अगर समझ में ने आएगी प्रबिल्टी नहीं कर पाओगे एक सवाल सम कर देंगे आपका काइब यह बैग में कितनी चीज़े हैं टोटल 15 काइब कितनी चीज़े होती है तो बावन होती ते मैंने किसा सबीपय। सॉल्व हो जाएगा अगर मैंने कहा इस बैक से याद्र च्हेया दो बॉल निकाली जाती है दोनों बॉल वाइट आएंगे सी क्या प्रबाबिल्टी मलब साइमल्टीनेश्ली दो बॉल निकाले दोनों के उने की प्रबिल्टी क्या होगे तो बोलो कि टोटल कितने 15 में दो निकाल ली ओ, 15 से कूँ लेकिन उसको कहते इसलिए नहीं करना ही होँ जब एक चीज निकाल लो तो दस करीके हो गए यह दस के सो हो गए लेकिन यह हम 15 से जादा निकालो जो तब यहां सी का प्रियोग कर नहों दो निकाल लो पता नहीं कौन सी दो बॉल आजाए सब पर इस ठीका लगा दिए डबलू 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 टू अब पता नहीं कोई भी दो आएगी तो वह हमारे एक पहला केस हो जाएगा अब वही मसीन काउंट कर लिए उन 15 में हर दो का नम्मर आएगा वह यह टोटाल इतन कैसे करके एक एक करके वन आफ्टर देदर यानि एक निकालने के बाद दूसरी बॉल निकाली है अंतर है दोनों में आप दो बॉल निकाल रहे हो एक साइमल्टेनेसली यह बहुत इंपोर्टेंट है लिखा होगा बुक में कि साइमल्टेनेसली क्वेश्चन में लिखा इस टाप ली कुश्चन को कैसे सौल किया जाए जरा समझेगा कैसे मतलब क्या हुआ साइन्स avoir यह करने का मतलब आप ने दो बहुं निकाली है एक एक करकर के यहांनि साड़ा इलान भी थी यह करें ओपनायए पंतराज्टर आरते वह तो इस तरीके कैसे नहीं होगा आप यहां पर दो बॉल निकाल लो वन बाइवन करके एक बॉल निकाली आपने फिर बैक से दूसरी बॉल निकाली और दोनों वाइट आ जाएं तो इसकी क्या प्रॉबिल्टी होगी इस टाइप के सवाल करने के लिए और यह बड़ा गजब का पॉइंट हो आप दोनुन एक साथ निकाल लो और जब आप एक बॉल निकाल ले-ऑग में एक बॉल कं हो गई जो डूसरा बल्ल लिकालो और उसमें परक पड़ता है अगर मैंने का इसते वाइट बॉल निकालो तो बैग में वापस नहीं रखा जाता यह कुष्चन में दिखा दिया हुआ जैसे अगर मैंने का एक बॉल निकाली क्या निकाली एक बोर अब यह विदाओट रिप्लेस्मेंट पिर दूसरे निकाली दो इसको रख दिया है उसको गुमाया तो वह आ जाएगी आपने डाल दिया उसके वह गुमाया उसके बाद दूसरी बॉल निकाली तो अब देखें कैसे करना है कि यहां पर देखें मैं आपको इसका तरीका बता दे रहा हो बस ठीक है इसका तरीका सीख लो किस टाइप के क्वेश्चन है चाइकार्ड में अब जिसे मैंने का एक तासी गड़ी से कितना तीन पत्ते निकाले जाए कितने पत्ते अब वन बाई वन करके विदाउट रिप्ल तीनों किंग आएंगे इसकी क्या प्रॉबिल्टी तो इस सवाल को जरा समझ यह कैसे होता है आपको लिखना है क्या कर बताओ फास्ट बॉल इस वाइट यह सर्जी कहा लिए कि का मलब प्रॉबिल्टी हम कह रहे हैं कि दोने बॉल वाइट आ जाए तो पहले एक बॉल निक में फिफ्टिन यह हो गया ठीक है अब उसके बाद क्या होगा क्यूंकि आप चाहते हो दोनों वाइट आजाए सेकंड बॉल यह भी वाइट आगी इसका धंग जरा सीख लीजेगा यह दूसरी भी वाइट आजाए सर्जी कट कर दें कट लास्ट में कर देंगे अभी न कट आए फील करना होगा जो मेरी पहली बॉल है वह वाइट निकल रही है अब यह मलब कंडिशन हो गई कि आपने एक समझ लिए इसको महसूस कर लें कि वाइट निकल रही है तो अब बताओ कुश्चन में कह रहा है कि दूसरी क्या हो जाए दूसरी भी वाइट आजाए किसी क कि जाएगी आपकी टोटल बॉल में एक बॉल काउंट कम हो जाएगा तो कितनी हो जाएगी अब आपकी कितनी हो गई 14 बॉल और वाइट पहले एक जा चुकिए अब कितनी वाइट बची नाइन बची ठीक है अब मैंने कहा यहां पर लिखेंगे यह लिख दिया बोत वाइट की प्रॉबिल्टी दोनों वाइट आ जाए तो इसमें क्या करना है बस इसमें रूल यह है कि आपको दोनों को मल्टिप्लाई कर देगा और यह फॉर्मले से हुआ भी हम आपको फील कराके दिखा देरे देखो इदर मल्टिप्लाई कर दिया इ कितना क earns मैंने के डिखो दो तरीक है मैंने कहा आप उसकी गहराए में बी जा सके और आप नियम को भी जान सकते हो जैसे क्यालकुलेटर है कैलकुलेटर कैसे यह किसी को नहीं मालुक लेकिन वह सही वर्ग करता है उसको चलाने सिस्टम आपको पता चल जाए तो वह काम करे काउंट कर रही है वह आपने रूल समझ लिया वैसे यहां पर भी ऐसा दुनिया का कोई भी प्रशना आ जाए आप बैग से तीन बॉल भी निकाल सकते हो चार बॉल भी निकाल सकते हो जिस नंबर पे जो बॉल बोलना है उस पोजिशन में वाली बॉल निकालना और सब को इसको हमने एवेंट नाम दिया इसको अमने बीवेंट नाम दिया तो हम चाहते हैं दोनों चीजे हो जाएं यानि यह चाहते हैं ठीक है आईए देखे क्या होगा इधर पहली वाइट आईगी इसको इससे तिका रहें कितना एक आंसर तस डिवाइट में 15 अब पहली निकल गई है अब दूसरी वाइट आजा इसकी प्रॉबेबिल्टी वह कितना निकाला आपने नाइन भाई 14 फिर आपका फॉर्मुला क्या होता है फॉर्मुला क्या होता बोलो पी ए इंट्रसेक्शन भी डिवाइड में कितना होगा पी ए सॉरी पी होगा कि नहीं होगा औ पी ए कितना होगा यह कितना होगा नाइन भाई 14 देखो वही चीज बन रही है वही चीज बन रहे पेटा इधर द्यान दीजिए अब आपको यह न यह ना दिखाओ यह किताबों में दिया हो इससे तुम्हें थोड़ा कंफुशन हो जाएगा जो आपको रूल बता दिया है यह रूल हर जगा फॉलो को होगा आपको मैंने का फर्स्ट बॉल वाइट आ जाए सेकंड ब्लैक आ जाए तो भी हो जाएगा फर्स्ट वाइट निकल गई आप सेकंड वाली ब्लैक आनी चाहिए तो उसको ब्लैक अब बता हुजा अगर फर्स्ट निकल जाएगी वाइट सेकंड वाली की प्लेक आने की प्रबिल्यी क्या होगी फाइट लुपाइब कुण करने दोनों को मल्टिप्लाई कर देना है यह हमारा आंसर आ अगया ठीक है इधर अचहे पताओ तीन बॉल निकालने हैं कितनी बॉल निकालने हो अब वह एक क्विश्चन में यह होगा साइमल्टेनेसली साइमल्टेनेसली का मतलब होता है मतलब होता है और वन बाई वन कर गया एक निकाली रखिया फिर उसको गुमाया फिर तीसरी बॉल निकाली तो अगर कोई कहेंगा आपणे किटनी बॉल निकाली है एक जो निकाली थी वो जो रितुन वह यह आ जाएगी अब वह आ भी सकती है कोई दिक्कत ने घुमा दिया फिर उसमें से निकाला तो यह कुश्चन में होता है वन आफ्टर देदर यानि एक के बाद एक बॉल निकाली गई और एक कुश्चन में जरूर जो है यहां पे और दूसरे वाले केस में क्या है आपने बॉल निकाली विद्रेड मलब बैक बॉल को वापस रख दिया तो यह होता है विद्रेड लिप्लेसमेंट तो इस तरीके से कुश्चन वो किया जाता है यह आपको ध्यानगना अच्छ बेटा दिखो इदर जैसे मान लो फिफ्ट प्लेइंग और फिप्टी टू कार्ट से कितने कार्ण इसमें 22 गड़ी है इसको प्लेइंग और यहां पर यह आपके प्लेइंग और फिप्टी टू कार्ड से शुआ पूधो इधर बता है कि इसमें वह हमें पिर這種 कटीं बता होते विर दिए लुका और अगर मैं आपको देखेंगे यह देखे आपको खर इसमें देखा जाएं इसमें कितने एक का है देखो इधर देखो दो ही कलर दिखेंगे पिटा कोई भी कलर देख लो रेड और ब्लैक दो ही कलर के कार्ड होते हैं पिटा ध्यान दीजिए बहुत पुराना गेम है प्रॉबिलिटी जो है यहीं से स्टार्ट हुए सी गेम से आप देखोगे ज्यादतर कुश्चन में कार्ड वाले कुश्चन पुछ जाते हैं तो यह सब यहीं से खेल चाल हुआ है और आपको तीसरा कलर नहीं दिखेंगे देख लिजे और बहुत पुराना है यह ध्यान रखेगा आप अगर चले जाओ पचास साल पहले पचास साल पहले यह ग्राम बना है तो यहीं बना है चेंज नहीं हो पाएगा ठीक है एक नियम है एक रूल है उसके अकोर्डिंग चल ला सुनिए दर दूसरा कलर भी बनाए जा सकता है लेकिन यह है कि यह इतना पुराना है कि इसको चेंज कर ही नहीं पाएगा कोई देखो इदर अब आपको बता दें इसमें अगर इक्का की बात करें कितने इक्का होते हैं बोलूं देखें अगर आप देखो कि इसको इक्का कहा जाता है आप अगर इसको इक्का क यह देखे पीटा यह देखे पूरी गटी में केवल चार ही का निकलीगी बात इक्के नहीं होती पीटा देखो आप अगर देखोगे यह चार जो है हर वैल्यू वाला कार्ड वैल्यू मनलब यह जो वैल्यू है इसकी ए है यहां पर अगर मैंने कार्ड निकाला है तो यह सिक्स नंबर के भी इस पूरी गड़ी में चार ही कार्ड मिलेगी वैल्यू वही रहेगी लेकिन इसका यह जो आपको दिख रहा है यह चेंज हो जाएगा इसमेन आपको बता दें बावन-तासी गड़्टी में दो कलर होते रेड और ब्लैक 26 रेड कलर होंगे और 26 ब्लैक अब ज़रा समझना यह देखें मैंने इसमें से एक पत्ता निकाल दिया हैं दो पत्ते निकालने यह लोग कोई जादू ने दिखाएंगे ठीक है यह नहीं तुम सोधरें कि हम यह बता पाएंगे कि उसमें कौन से दो पत्ते आ तो दिखो पहला जो पत्ता निकाला है मैंने पहला पत्ता जो निकाला है मेरे बच्चों वो क्या निकाला है एक कार्ड इसको दिया है अब इस गड़्डी में कितने पत्ते बचें हैं अठाव एक होता है दो पत्ते एक साथ निकालना और एक होता है कि हमने एक एक करके नि करके अच्छा मैंने कहा अगर इस क्वेश्चन का जवाब दीजेगा दो पत्ते एक एक करके निकाले जाते हैं दोनों पत्ते रेट गलर होंगे होंगे इसकी क्या प्रॉबबिल्टी होगा बता सकता कोई वन बाइवन करके विदाउट रिप्लेस्मेंट क्या होगा पहले वाला क्या होगा पहले रेट देखो कितने होंगे 26 और टोटल बावन तो ट्वेंटी सिक्स अपॉन फिप्टे टू यह निकाल लिए फर्स्ट कार्ड इस ब्रेड इसकी प्रॉबबिल्टी अब सेकंड कार्ड रेड होगा तो अब आपके कार्ड काम हो गए उसके फिप प्रवाइब क्वेश्चन को आप सॉल कर सकते हैं ठीक है यह आपको ध्यान रखना तो इतनी कॉंसेट को किलियर करिए का यह आपको जरा समझना है तो इसमें जरा लिख लेते हैं कार्ड के बारे में थोड़ा जानकारी देनी जरूरी है अभी जो मैंने क्वेश्चन दिया है कि इसको जरा समझ लीजे आपको एक बार ऐसे ही विधी पूरवक करोगे कोई माक्स निकटेगा पूरा माक्स मिलेगा ठीक है दोनों तरीके से सही होगा फर्स्ट बॉल इस वाइट इसकी प्रॉबबिलिटी निकाल लिए सेकंड बॉल इस वाइट बोत आर वाइट अग है जैसे देखिए लिगोमेटर पिप्टी टू कार्ट इस पिफ्टी टू कार्ट तुजा अरुजा दिक्कत हो रही नहीं पूने चल पाएगा लाइट दिक्कत कर रहा है देखों फिप्टी टू कार्ट है यह 13 कार्ट इसको जरा बहुत ध्यान से देखना फेस कार्ड कितने होंगे वारा होंगे फेस कार्ड का मनलब होता है उसे पेस ही कार्ड को हो देखें यह हो गया फेस कार्ड का मनलब जिसमें आपको इस तरीके से फैस बना हुआ इसको फैस कार्ड कहते हैं जिसमें फैस बना होता है फैस कार्ड कहें 12 होने क्योंकि चार, जो किंग होगा देखो इदर सुनलीजे, किंग होता है, एक जैक हो गया चार वो और ये चार-आठ और एक 게ण बेगम आठ और चार बारा यह होते हैं फेसकाट तो यह अभी आपको स्पैड और इधर हो गए कलब और इधर होगा डाइमंड हर्ड पान इंट कहेंगे हुकम का कुछ इस तरह के से होगा उल्टा भी बना सकते हो किसी को उल्टा बना दीजे छिड़ी हो गया इस तरह के से इंट हो गया इस तरह के से और पान हो गया इस तरह के से एका कहा जाता है सबसे बड़ा कार्ड होता है द्यान दीजे सबसे जादा वैल्यू जैसे आप किरकेट खेलते हैं किरकेट में आपको मज़ा का बाता है जब कोई सिक्स मारता है तो वह सबसे बड़ी वैल्यू मिल जाती है अगर बाउंडरी से पार पहुंच है रन मिलेगा सीधा सतरंज आप चैस खेल ले उसमें बजीर आपको सबसे ज्यादा वैल्यूबल मलब बहुत बड़ी वैल्यू एसकी वैसी यहां पर भी इका सबसे बड़ा तगड़ा होता है द्यान देना यह का हो गया जैक कि इसे गुलाम बोला जाता है कि क्वीन यह बेगम हो गया के यह किंग बादसा पिटा कोई भी नंबर वाले कार्ड ऐसा नहीं कि यही चार होते हैं यह पॉपुलर है तो यह ध्यान रखेगा आपको बता दे हर नंबर चाहे दो नंबर का कार्ड की बात करें वो भी चार होते हैं किंग भी चार हर वैल्यू वाला नंबर वाला कार्ड जो है वो चार एक का भी चार होगा जैग भी चार होगा क्वीन भी चार किंग भी चार और दो ही कलर होते हैं यह सारे हमारे ब्लैक कलर हैं है कि आ बिट्व रड़ गार्ट में प्रिंट करते हो गता है जहां रेड कलर दिया जा सकता है तो वहां गरीन भी तो दिया जा सकता लेकिन ऐसा नहीं होता है यह दिक्कत हो जा जाएगे यह सखर करसे इंडिया का जो Hillary है जो है उनमें कोई प्रदलाव नहीं कर सकता है को चेंज करें का दिक्कत होगी वैसी यह भी है तास पचास साल पहले जो इसकी पोजिशन दिदर वाला इधर बैक साइड वाला कुछ भी बदल सकते को इसको यह लाओ है लेकिन यह जो फ्रंट वाला इसको ने चेंज कर से तो इसके वह लिखा है जैक में जो बना है चित्र वही रहना चाहिए देखें इदर यह हो गया एस इका हो गया जैक गुलाम हो गया क्यूं हो गया किंग हो गया बेटा तो अब यह आप बच्चों को ध्यान रखना है सबसे बटा जो सबसे बड़ी परेशानी है वह जो मैंने अभी कॉंसेट बताया सबसे आसान बेज रूल के सवाल होते हैं जिन में तुरंद आपको महसूस हो जाता है बेज रूल सबसे इजी है कलवाली किलास में बताए जाए जैक बेजरूल एक सवाल आएगा सिभी दिमाग में बात सेव कर लेनी है कि आपके 26 ब्लेक कलर और 26 रेड कलर होगी आपके 13 जो कार्ड है सब 13 किसम के होगे पान वाले कार्ड जो होगे वो 13 होगे और वो समझ गये होगे कौन सा एक इका होगा, एक जैक होगा और एक queen होगा और एक king होगा चार ये होगए और दो से लेकर दो number से लेकर दस number तक कितने होगए? 9 वो 9 और ये 4 13 हर एक ये ध्यान रखीगा अच्छा इधर देखो जैसे अगर मैंने का लाल बात्सा red king तो वो दो होंगे ये देखो red king वाले एक king इधर मिलेगा एक king इधर मिलेगा लाल बात्सागर कोई बोला है तो ये होगा अब ये बहुत आसानी से question solve हो सकते है 52 गड़्टी से मैंने दो पत्ते एक साथ निकाले 52 गड़्टी से मैंने दो पत्ते एक साथ निकाले ठीक है ना याद रखलो एक पत्ता निकालोगे तो वह बावन कर दो या बावन कर दो बावन कर क्यों नहीं होता है और हमारा यह होता है तो बावन सीवन हमारा बावन ही होगा इसलिए वहां पे लगाने की ज़रूत नहीं जो एक निकालों वही एक हो जाएगा केस लेकिन जब दो निकाल लेओ तो वह दोनों जो आएंगे उस पर होगा एक केस तो वह दो हमारी मसीन काउंट करेगी ठीक तो यह हो गया तरिक अब मैंने आप आप से कहूं कि मैं इससे निकाला कितने पते और दोनों पते मेरे 6 निकाले जा रहे हैं और आगर नहीं लिखे दो ido निकाले जारे स्मेजर कर दो उसको गड़ी में वापस नहीं रखा जिसको बैग से निकाला बॉल उसको वापस बैग में नहीं रखा तो यह पता है दो पत्ते में निकाले अभी सैमल्टेनिसली दोनों किंग होंगे सी क्या प्रॉबिल्टी होगी 52C2 और 4C2 अब वो चार किंग है पता नहीं कौन से दो किंग आ जाए तो उसको हमें नहीं करना वो हमारी मसीन काउंट करेगी 4C2 एक निकालोगे तो चार रहेगा लेकिन अगर एक से ज्यादा निकालोगे तो तब सी का प्रियोग करना पड़ेगा कोई भी चीज है दस चीजों में तीन चीज निकाले हो तो आपके केस दस होंगे लेकिन दस चीजों में जब तीन चीज निकाले तो वहां सी का प्रिय तो फ्रावबिटी क्या होगा फ़र्स्ट काड बोलो क्या होगा इसकी प्रावबिटी जल्दी पताई एक निकाल लो बावन पूर बाइप अभी कटना गुरुबाद में कर लेना और फिर सेकेंड बाड एज किंग क्या होगा बोलो 51 मैसूस करो पहला कार्ड किंग निकल यान वो चीज हो गई है तब उसके बाद यह होगा आप क्या कहा है कि बोट आरकिंग क्या हो गांग सब्सक्राइब अब तुम बेटा देखो जानतू क्या है एक बार आपको आदत बन जाए सवालों करने की कि ऐसे क्वेश्चन को इस टाइप से करना है सर ने सिखाए आप इससे घवराना नहीं अगर उसने कह दिया फर्स्ट किंग आये और सेकेंड आपका जो है इका आये तो भी न घवराना जिस पोजिशन में जिस चीज को चाहत लेकिन भले कि निकल गया पहली पोजिशन में लेकिन दूसरी पोजिशन में यानि सेकिंड बार हमारा इक खायेगा उसमें पिर ही रहेगा लेकिन डिवाइड में 51 हो जाएगा तो आ आप सदो एक पत्ता कर्ल चाहे वो चाहे जो भी कार्ड चला गया हो लेकिन टोटल कार्ड हमारे फिप्टी वन होंगे अब उन फिप्टी वन में सही कोई ये कार्ड आना ठीक है तो ये ऐसे किया जाता है चलिए अब हम इन सवालों को एक साथ आपको बताते हैं आप सीट निकाले और उसमें देखेगा जो क सीट निकाल लिए और सीट से जो हम कुश्चन बोल लें उसी को दिखेंगे कर लिए तो समय लो ये कौश्चन कॉंसेट के लिए पुर्टी फाइब पुर्टी सिक्स और पुर्टी सेबर अगर निकिल अब दे इसका आंसर आ रहा है इसका आंसर बिटा अगर ये सवाल आ गया तो समय लो आप कोई दिक्कत नहीं है पुर्टी फाइब नहीं है कि इसका आंसर आ रहा है है कि तू अपाउन डबल फाइब कि टू फाइब इसको सॉल करेंगे अब देगे इस क्विश्चन कैसे सॉल किया जाएगा कि इसको देखेंगे इसको देखेंगे ये भी गुश्चन जिसको अगर क्लियर हो गया चाहें कैसे को मापा होगे तुम सवाब को तुम बॉल इतो बढ़ा हो गें हमा लों कार्ट बोला बोल नहीं तुम क्या करण्ट निकाले जा रहें तीन का निकलाएं पहला किस नंबर पर पार कॉन सा आजाएं तीनों इस पैट आजाएं यह भी बोल सकते थे तीनों रेट आजाएं तीनों ब्लैक कितने सारी क्विश्चन बनने बता बहुत सारी क्विश्चन सॉल्व होंगे अब यहां पर समझे इसका हिंदी में अनुवाद करने देखो क्या कह रहा फ्रॉमें वैल से होता है बिना जो है प्रतिस्थापित किया आपने दुबारा उनको वासं नहीं रखा है विदाओ्ट रिप्लेस्मेंट का मतड़ delegate तो इसकी क्या प्राइकता क्या करेंगे बोलो किसकी प्रॉबिल्टी निकालेंगे फर्स्ट कार्ड किंग है इसकी प्रॉबिल्टी निकालो जल्दी निकालो क्या होगा पहला कार्ड आपका किंग आएगा इसे क्या प्रॉबिल्टी है हमारे पास टोटल कार्ड है बावर किंग निकालने किंग वाले कि तो आपने जो निकाला है पहला काड वह निकला यह फील करना होगा तो आपके पास अब इसमें कितने होंगे तीन होँगे तो टोटल कार्ट जितने वो नीचे लिखो और जितने उसमें किंग बचे वो उपर लिखो चलिए अब लास्ट में थर्ड कार्ड इस कि नई और इका भी कितने उस गटी में इका तो बावन थे दो जो निकलें वो इक किंग हैं तो चार है तो आप यह क्या होगा कि फास्ट स्वरी है कि इसमें कह रहा है कि पस्ट कि टू कार्ट पिर्स्ट जो दो कार्ड है किंग है और थर्ड कार्ड एस इसकी परफिल्टी होगी तीनों को मल्टिपला 12 तीन से कट होगा तीन कम 3 तीन कम 3 सताइ 21 दो से कट होगा दो दुनी 4 दो पंजे 10 तो डिवाइड में 13 सताइ 91 और तेरे कम 13 और नौक 22 और यह 25 भी तो मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा पटने की संभाव ना तो है निए जब निए 25 करोगे पांच 15 दूनी दस और एक ग्यारा दो दूनी 4 और यह कितना होगा 5 और तो पांच और पांच पच्पन पच्चिस हो गया है अरे आ रहा है आप देखो इसमें पुरा फुल कॉन्पिडेंस आ जाना चाहिए मैंने कहा ना अब इस टाइब का चाहे जो सवाल हम बना दें अब आपके दिमाग में एक सेब हो गई यार आपको कोई चीज़ा किसी की प् को यह फील करना तभी तो निकलेगा अगला कार्ड तो पहला कार्ड करो गिंग आजाएगा यह निकाल लिया तो अब हमारे पास जो टोटिल काड़्य वह भी होगः और profound thing big चला गया लेकिन जब मैं तीस्रा कार्ड निकाला तो वह तिस्रा किंग नहीं अगर वह बहूंता आप इसा कर सकते हो और यह आपको लिखना होगा यह नहीं हम डारेट भी लिख सकते हैं यह लाइन डारेट नहीं करने हैं और लेकिन यहां पर पुरा फिर्स कार्ड इसकेंड वाला फिर इन तीनों को मल्टिप्लेगेशन कर दीजें आंसर आजए यहीं कॉंसर होता बिटा 46 45 के बाद 46 किसी कहा है आंसर आप देखो हम बता रहें देखो कैसे हो क्वेश्चन समझो इधर समझिए दो कार्ड टू कार्ड्स आट ड्रॉन वन बाई वन फ्रॉम में वेल सफल्ड पैक ओ फिप्टे टू कार्ड्स बावन पासी गड़ी से एक एक करके दो पत्ते निकाले जाते हैं विद रिप्लेस्मेंट का मनलब यह जो लाइन लिखे है विद रिप्लेस्मेंट यानि आपने उसे दुबारा से उसमें वापस रख दिया है विद का मनलब यह है कि उसको वापस रखके फिर निकाला है आपने एक-एक करके इसको निकाला उसको वापस गटी में रख दिया वापस जो पत्ता आपने निकाला जिसे एक कार्ड है हमने इससे निकाला दो कार्ड निकाले लेकिन एक पत्ता जो है हमने दुबारा उसमें र निकाला गया पत्ता वापस गड़ी में रख दिया जाता है निकाला गया पत्ता वापस गड़ी में रख दिया जाता है दो पत्ते निकाले हैं पहले एक निकाला फिर इसको गड़ी में रख दिया फिर दूसरा पत्ता लेकिन यह नहीं कि हमने जिसको रखा उसी को निकाल दि देखे दर इसको जड़ा समझो यह बड़ा गजब कॉंसेट है और एक अगर क्लियर हो गया मैं आपको बता रहा हूं कोई बढ़ाएंगे दो बॉल की जगा तीन हो जाएगी चार बॉल निकाल ले पॉजिशन अलग अलग हो जाएगी फस्ट टू जैसे चाल निकालने फस्ट टू आजया बाकि दो ब्लैक आजया तो देखे दर हमने इस गटी से क्या निकाला एक पत्ता निकाला अब यह अमने रख यह मैंने कितने काड़ निकाले दो दो निकाले लेकिन अंतर दोनों एक साथ निकाले वन बाई वन करें और इसको कहेंगे एक निकाला विदाओट रिप्लेस्मेंट का मलब यह देखो मैंने दो पत्ते वापस रख दिया मैंने एक को निकाला अब मैंने फिर अब इसको अब ये दो पत्तते आ गए मेरे और अगर हम इसको रख दिया एक पत्ता निकाला देखो यह निकाला और फिर से और पत्ता निकाला तो यह आंठाला यह स्लाव आप आपने उसे वापस रखना जिसको निकाला आपने उसे वापस रखना उसको कहते हैं विद्री प्लेस्मेंट का मलब पुना वापस नहीं रखा जाता है ठीक है चलिए तो यह बात कह रहा है विद रेप्लेस्मेंट का मदलब एक पत्ता निकाला और फिर दूसरा जो है आपने उसको रखने के बाद फिर से निकाला तो अब देखें क्या होगा कि दोनों डाइमंड आ जाएं जिनकी प्रॉबेबिलिटी उनका काउंट कितना है तेरा अभी न काउंट करो लास्ट में कर दिये जाए आप क्या होगा बोलो जो सेकंड काड इस डायमंड यह भी डायमंड यह द्यान या वापस वह गड़ी बन गई बतIST टूमने जो निकाला है बटा वसे बापस रख दिया अब दूसरी बार निकालने जा लेकिन वो जो है आप गड़ी में कितने काड़ हैं अब 52 ही है कितने बावन ही है और डायमंड कितने अरे पहले तुमने डायमंड निकाला फिर उस डायमंड को रग दिया कितने होंगे तो कितना होगे आंसर बोथ आर 13 by 52 1 by 16 आंसर सही कर दिए 1 by 16 देख लिए वन बाई 16 होगा है वो बताएं किया है यहां पिर अगर विदावट रिप्लेस्मेंट तब एक बड़े सतर आएगा कैसे देखेंजर यहां से थीरा चार होगया और 4 से कट करेगा तीन श APIम टेन ऐसमें टीन इंटन एसन पत्त शन का मलरुत होता है जिस पत्ते को आपने गड़ी से निकाला उसे वापस गड़ी में रख दिया उसके मिलब यह कि आप जो निकाल लेो उसे गड़्डी में रख देरो तीसरी बार निकाला की ज़रुरत नहीं के हर्बार ऐसा रहा आप बस reb a यह थोटा विद रिप्लेस्मेंट को उसको आंसर सइंक रिए लिगो जल्दी से थर्ड क्वेश्चन 47 को देखेंगे हमारे सामने 47 आंसर आपके सामने लिखाए उस क्वेश्चन का आंसर वेटा वन बाई 17 वहां पर विदाउट था लेकिन मैंने विद कर दिया था तो इसलिए आंसर में थोड़ा हो गई है ठीक है अगर विदाउट रिप्लेस्मेंट को आप समझ गया हो विद रिप्लेस्मेंट का मलब होता है कि जैसा पहले था वह ऐसा ही बन गया गड़ी जैसे बावन थी अब आपने निकाला तो ठीक है लेकिन फिर उस पत्ते को वहां पर रख दिया तो पहला ही जैसा बने अब बढ़े इस क्विश्चन में क्या कह रहा है इस क्विश्चन का सॉलिशन समझो पिटा एक बैग है इस बैग में हमारे पास दस वाइट प्लस फिप्टिन ब्लैक बाल से सुन लो जरा दस सफेद और पंद्रा काली गेने हैं दो बाल वन आप्टर दर देखो हो गय निकाली जारी एक के बाद एक करके और विदावट रिप्लेस्मेंट का मनलब निकाली गई इंद को वापस नहीं रखा जाता है रिप्लेस्मेंट यहां जाया कि गाल जो एक बैग में 10 पंद्रा काली गेने हैं दो बाल एक एक करके समझे यहां बैक से बॉल निकाली जाती है और निकाली गई बॉल को वापस बैक में नहीं रखा जाता है तो इसकी क्या प्राइकता है कि पहली वाली वाइट आ जाए और दूसरी वाली ब्लैक आ जाएगा जल्दी सॉल करिए फटाफट question को solve करिए answer पताइए क्या one by four आ रहा है अगर one by four आ रहा है तो समझ लीजेगा अब ऐसा सवाल में कभी परिशाने नहीं हो सकती आप देखें क्या कह रहा है solution यहां पर लिखेंगे फास्ट बॉल एज वाइट सर्व आपने लिखा नहीं probability अब आप बुक में देखो अरे पी लिखा तो है इसकी वाइट होने की probability तो क्या होगा बोलो फस्ट बॉल वाइट आएगी टोटल बॉल्स कितनी है ट्वाइट वाइट बॉल कितनी हैं अभी नहीं करो बाद में एक साथ हो जाएगा और फिर क्या होगा second ball जो नंबर बोला उसमें वह आए इंपॉर्टेंट यह है कि आपने विद रिप्लेश्मेंट बोला गया है विद रिप्लेश्मेंट क्या बोला गया यानि निकाली गई बॉल को वापस बैक में नहीं रखा जा कुझ है लेकिन यह कि पहली वाहिठ आई है तो बलेक सब्सक्राम कर दो दूसरेज्जने turn when निका वह कौन से निकाल लो लेकिन ब्लैक में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा तो कितना हो गया तो यहां पर लिखेंगे एक वास्ट वाइट एंड सेकेंड अब्लैक प्रस्ट वाइट और सेकेंड ब्लैक तो क्या होगा इसकी प्रॉबिल्टी 10 बाइट 25 एंटू में 15 बाइट 25 यह पांस से कट रहा है यह दो से कट गया चार यह आपका अंसर वन बाइफोर आ रहा है बहुत बड़े वेरी कुछ आप देखे एक क्विश्चन हम आपसे पूछ लेते हैं जरह दें कितने लोग बता पाएंगे यह बैग है अगर इसको कर लिए आपने तो हो गया कुछ बैग है इसमें 10 वाइट है टेन ब्लैक है प्लस फाइब ग्रीन है तीन कलर कर दिये अब मैं दो कुछ आप से पूछ रहा हूं इसका आंसर आप बताईगा के वल आंसर बताना है सुनलो बस सवाल ने लिकना दस सफेद दस ब्लैक और पाच ग्रीन बॉल है तीन बॉल निका ली जा रही है एक एक करके अब एक एक करके लेकिन इंपोर्टेंट है यह आपको मुझे बताना पड़ेगा मैंने आपको बता दिया कि निकाली गई बॉल को वापस बैग में नहीं रखा जा रहा है तो इसको क्या कह सकते हैं विदाउट निकाली बॉल को वापस बैग में रख दिया जाता है विद पिटैने लिखते हैं पहली वाली ब्लैक कि 10 और दस बीस और में को करते रहो लेकिन अगर सब्सक्रा प्र lados उसको वापस नहीं रख रहे हो विदाउट प्लेस्मेंट यानि 23 और आपकी बची दो बची आठ तो यह क्या हमारा आंसर होगा वागी तो कैलकुलेशन अलग है वह हो जाएगा कैलकुलेशन कट पिटके हो जाना है में यह हो गया अच्छा अगर मैं इसी क्वेश्चन में दूसरा क्वेश्चन की बात कर रहा हूं इसका अंसर बताईगा विद रिप्लेस्मेंट निकाली गई बॉल को बैग में वापस रख दिया जाता है तो मुझे यह बताईए कि आपकी तीनों अब ब्लैक होंगे से क्या प्रॉ प्रॉबिल्टी बात में वही होगी तो कैलकुलिशन कर लेंगे अंसर आज इसी तरह से देखो बावंतासी गड़्टी है बावन कार्ड है सुन लो इदर फिप्टी टू कार्ड है इसमें से तीन कार्ड निकाले जारे वन बाई वन करके यही होते हैं सवाल बाई वन करके क्या निकाले जा रहें बावन कार्ड निकाले जारे और मैंने कहा कि आपके तीनों कार्ड एकका होंगे इसकी क्या प्रॉबिल्टी होगी तो आंसर क्या होगा तीनों कार्ड और विदाउट रिप्लेस्मेंट विदाउट रिप्लेस्मेंट विदाउट रिप्लेस्मेंट र Emmy कि क्या होगा विदे प्लेस्मिंट में होगा मैं रीचेकर।meter विदे प्लेस्मिंट में उसके होगा यानि जिसको निकालो वड़ों और रख देरो वह ही तो हो जाएगा इस तरह के से गुश्ठ को की अधा फिर्टर में होता है कि कि एक चीज़रा सुन लीजिए इधर ज़रा देखो विटा जैसे मान लीजिए सुने इधर अवा ने दो पत्ते निकाले जा रहे हैं कितने दो बावंतासी गड़ी से दोनों पत्ते रेड होंगे इसकी क्या प्रॉबिल्टी होगी और आप कुछ नहीं दे रहा तो एक साथ निकाले जाएं टू कार्ट आड ड्रॉन साइमेल्टिनेशली प्रॉमें पैक ऑफिटी टू कार्ड यानि बावंतासी गड़ी से दो पत्ते साथ निकाले जा रहें वह दोनों डैमंड होंगे इसकी प्रॉबबिल्टी या दोनों बिलेग रेट होंगी सीखरी वह लोगा Isya रेथ होंगा प्रॉबिल्टे इस इवेंट को नाम दे रहे हैं अच्छे यह बताईए इस क्विश्चन का आंसर क्या होगा अगर मैंने कहा दो कार्ड निकाले जा रहे हैं दोनों कार्ड सेम कलर के होगा अब बताओ इसका क्या अंसर आएगा बताईएगा अबहरे क्या कहा जा रहा है जरा ध्यान से समझेए 12-18 से दो पत्ते निकाले जा रहे हैं और दोनों पत्ते सेम कलर क्याएंगे त्सक्या प्रॉबऴ्यटी उकी तो इसका अंसर क्या होगा इसका आउंसर हुगा बोट आर रेड या कह सकते हैं बोट आर ब्लैक यह तो का बोलो पिटा एक चीजी यह बताईए जरह समझ लो इदर सुनो जैसे मान लो हमने आपके पास आप कुछ रोज पैसा जमा कर रहे हैं आपके घरवाले कुछ जो है आप गारजन आपके जमा करते हैं उन्होंने एक उल पैसा डालने हैं लेकिन अब यह प्लान बनाया है और सुनते रहेगा 200 500 और कितने के सौग उन्होंने डाले अब यह बताई एक दिन जब पूरा घुल्लक भर गया उन्होंने उसको पूपन किया किसी तरह से पूड़ा गया जब निकले तो कुछ पैसे निकले उसमें तो क् क्या करोगी क्या concept रहेगा यह हो सकता है जल्द बाजी तो सबको बटोर हो लेकिन अगर टाइम अच्छा का सा तो यह करोगा यार 200-200 वाले अराम से कर लेते हैं अगर उनको यह टार्गेट है हमारा बैंक में जमा करना है तो यही किया जाएगा 200 वाले खटा कर लेंगे पांसो वाले काउंट कर लेंगे तीन सो और पांसो वाले फिर उनको एड़ कर रहे हैं जब हमारे दोनुरा रेड़ गार्ड है ऐसे कितने तरीके होंगे मेरे तो वह हो जाएगा 26c2 और मतलब यहां पर प्लस लगा दीजिए कितना हो गया यह एन ही हो जाएगा कितना हो बोलो बहुत आर कितना हो गया 26 और एने समारा क्या हो गया तो यह आप इसको कैल कुले इसको और इसको सौल करके एड़ कर देना आंसर आ जाएगा देखे दे चलो यह हमने बता दिया है आपको समझा दिया है इसको जरा समझ लीजे पिटा जरा समझ लो आपको जैसे हमने क्या किया यहां पर आपको इस उधारन का इसलिए दिखाया कि आपको टोटल एड़ करना है तो वह जो एमाउंट आ रहा है और जो वह उदर एमाउ आ सकते हैं 26 तो वो पता कर लो कितने हो गए टोटल तरीके तो 26 अब वो जो दो ब्लैक आ रहे हैं उसके उसके भी तो हो सकता है तो 26 तो दोनों को एड़ कर दो टोटल हमारी हो जाएंगे दोनों सेम गलर वाले केस हो जाएं तो ऐसे प्लस करना अगर कभी कंफिजन हो तो और लगा देना और में प्लस आप कर दीजे तो यह आपका काउंट हो जाएगा यह इसलिए बताया है क्योंकि हम एक क्वेश्चन बताने जा रहे हैं कंडिशनल प्रॉबिल्टी का है सीट में देखेंगे बहुत फेमस सवाल है लगातार एक्जाम में पूछा जा रहा है कंडिशनल प्रॉबिल्टी का है बिटा क्वेशनल प्रॉबिल्टी कि फिफ्टी टू कुश्चन नंबर फिफ्टी टू कि इसको समझेगा क्विश्चन क्या कह रहा है कुश्चन को समझना बहुत जुरूरी है हम इस सवाल को अभी पहले पढ़ ले रहे हैं हम करेंगे दूसरा सवाल उसके बाद आप इस क्वेशन खुद लगाएंगे इसका अंसरी बोड में बहुत गजब का रिपीट हुआ है देखे क्या होगा फ्रॉम इंटीजर्स वन टू इलेवन दिक्कत है कि अगर रिपीट होता कभी कभी इसको वन टू सिक्स्टीन कर देते हैं वन टू सेवेंटीन कर देते हैं तो आपक केस पढ़ा देंगे तो फिर वो सवाल कैसा भी घुमाद मालों हमने तीन बॉल बता है आपको कि एक सवाल देख लो इंपोर्टेंट रट लो उनने का चार बॉल निकाली जारी हमने सिकाए था चारों वाइट आज उन्होंने का फर्ष्ट की दो वाइट आ जाए लास्ट क आपने बैग जमागे उनमें नमबर लिखा है वाइन टू तरी ऐसे समल लो एक बैग में हमने 21 11 वो डाल दिये काड डाल दिये जो भी है प्लास्टिक के समय नमबर लिखा हो और उसमें बैग में हाथ ऐसे से गुमा रहे हैं और कितने इंटीजर निकाले जा रहे हैं दो इ इंटीजर और सेलेक्टिट एड्रेंडम इप्धियर समीज इलेवन यह जो लाइन है अगर यह हो गया तो समय लीजेगा क्या हो गया हो निकाल ली है तो जिसकी प्रॉबल्टी निकाली उसके केस नुम्रेटर में और टोटल केसे नीचे डिनओम डिटर में आप बच्चों को कैसे सॉल करना है आई इसको समझाने हैं मैंने का मुझे थृ से किरी से इधर दोगों कि इंटिजर है मेरे पास एक बैग है उसमें काड़ जो होता है प्लास्टिक के उसमें कुछ इंटिजर 3 से ले कर माली जिंट 13 तक उसमें काड है कैसे काड है chi Sid press 3 तो यह बता वो कितने हो गए उसमें 3 कितने इंटीजर हैं उसके अंदर बैग में चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा आरा तिंग यह होगे इंटीजर आएंगे काड ने बोले इंटीजर बोले इंटीजर मतलब पुर्ण और नंक है बता दोनों आपके इवन आएंगे सी क्या प्रोबिलीटी का जो फॉर्णला होगा क्या हुँगे कितने काड कितने इंटीजर निकाल पीछाओ तो हैं कितने दोनों आ जाए तो इबन वाले किनों दो तीन चार पाँच फैप से यह कल्कुलेट हो जाएगा है इस अगर माल लिजे मैंने का दोनों और अजये तो और नमबर गिल लेना तो यह अगर माल लिजे विटा वंसे थर्टीन होता तो तब हमें यह लिखने की जुरूरत नहीं हो भजा है वंदसे थालटीन में साभस संद मारा थारटीनीचर संगे और थारटीन होंगे कितने 10 कि अबर कितने इन के तो थालट अ इंटिजर सुने धर 6 odd और सिंसे एवन और यह कैसा है यह आँड तो यानि कितने इंटिजर होंगे 7 हमारे & your 6 इवन होंगे तो तो इस क्वेश्चन और सॉल अगर तरना चाहते हो तो इस को solve करने के लिए आप थोड़ा सा दिमाग कपरियों करें बहुत मोस्ट इंपोर्टन कुष्चन है पिटा इस बात की जानकारी दीजिएगा इधर सुन लो जरा इस क्वेश्चन का अगर सॉलिशन समझना है तो पिटा इधर ध्यान देना होगा आपको सबसे पहले यह बताइए वन से इलेवन तक मेरे कितने इंटीजर हैं ज्यादा नहीं है इसलिए लिख दे रहें अगर ज्यादा होते तो नहीं लिखेंगे दस और ग्यारा होगे ग्यारा इंटीजर से और हम इनमेंसे दो इंटीजर को ले रहें तो हम एलेवन से टू कर सकते हैं बट यहां पर क्वेश्चन में कह रहेए और उनका सम जो है यदि इवन आता है तो इसकी प्रॉबिल्टी तो जो कह रहा है वो डिनोमेटर में रहेगा उसका केस और जिसकी पूझ लाए वो ऊपर रहेगा तो हमने यहां पर क्या कर दिया आप यह बताईए दो इवेंट में बना रहे हैं इसको लिखना पड़ेगा यह ऐसे भी लिख सकते हो दोनों तरीके से लिख सकते हैं जैसे भी चाहें सबसे पहले यह बताईए आप यह बत अधिके पिटा और सम इवेंट का मलदब होता है सम बताए दो इंटीजर को एड करने पर जोडने पर इवन कब आएगा जब यह तो दोनों के दोनों आड होंगे विशम होंगे यह दोनों के दोनों इवेंट होंगे बिटा यह आप दिमाग में बात बैठा लीजे लेकिन द्यान रखना अगर एक और निकला और एक इबन उनको एड करोगे वह और बन जाएगे आपनी जो सवाल में दिया है वह क्वेश्चन में कह रहा है कि दोनों उनका सम इबन हो जाए तो यहां पर क्या करेंगे इबन कब होगा पेटा इबन कब होगा जब दोनों क्या होंगे दोनों सम इबन कब होगा सम कब होगा बताओ जो उनका एडिशन है वो इबन कब होगा जब दोनों यह तो ओड होंगे यह दोनों और इसमें यह कह रहा है कि दोनों इंटीजर ओड हो तो यहां पर हमने लिख दिया बोत आर और यह इवेंट अपने क्याप्टल एक दिया द अब हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है कि दूनों अगर यहां पर ज़ान दीजें क्या पोला यहां पर कह रहा है सम एस इवन यह तो पोला रहा है यह क्वेश्चन में कहे रहा है न सम अगर उनका even लीजिए पिसका वे कैसे आएगा ज़रा ध्यान रखिए आपके यह बताइए कितने और नंबर है और कब आएगा बताओ यह और कितने नंबर है बोलो यह 1357911 सिक्स और इंटीजर्स और कितने हैं टू फोर सिक्स एट टैन और यह क्या हैं फाइब इवन इंटीजर्स ठीक है यहां पर मैंने यह जो लिख दिया है यह कहना चाहरे हैं दोनों सम इवन होगा इसकी प्रॉबिल्टी बition में क्या है तो इसको नीचे लिए अब बोड़नों के दोनों कैसे हो जाएं u सम इवन होंगे सम इवन कभोगा जब क्या होंगे दोनों के दोनों क्या होंगे यह तो हो आएग यह तो आफ के कितना होगा वाले कितने एक दो तीन चार पांच है तो कितना हो गया शिक्स सी टू प्लास और यह कितना होगा इन में से दो लीजे कितना हो गया एक दो तीन चार पांच कितना हो गया का 5c2 कि मतलब यह है दोनों आउड आएंगे इसके कितने टोटल तरीके होगे बोलो जill इसके कितने इन्हीं में से आएगा कोई ओड शिक्स सी टू और यह कितना होगा बोलो कि दोनों इवेन होगा तो कितना होगा फाइप इस यह data अब यह बताए हमारा numerator में क्या रहेगा नुम्रेटर में क्या रहेगा इसका तरीका यानि 6 से 2 जरा calculation करेए अभी यह मता रहें 1 into 2 इधर कितना होगा 6 into 5 डिवाइड में कितना होगा 1 into 2 और इधर कितना होगा 6 into 5 plus इदर कितना होगा 1 x 2 5 x 4 तो यहां से पिटा इधर देखो ल्स यह मागिया 1 x 2 अवा नहीं 1 x 2 ल्स यह मागिया देखो इधर इधर कितना होगा इधर होगा 30 इस प्लास इधर कितना होगा विटा यह 1 x 2 1 x 2 2 कैंसल 11 x 50 6 में 5 कितना होगा 30 और डिवाइड में कितना होगा तो यह आंसर कितना आ गया 3 x 5 नोट कर लीजिए इसको और आप बच्छों को एक चीज़ बता दें फिप्टे टू कुश्यन देखे दर यहां पर आप जरह इसको समझो विटा आपको मैंने कहा दोनों का सम इवन आना चाहिए दोनों नंबर का सम इवन आना चाहिए तो दोनों का सम इवन ऐसे इसको count करना पड़ेगा जरा ध्यान दीजे यहाँ पर इसको जरा समझो सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया जब भी हम यह बात करते हैं A by B तो मैंने आपको एक तरीका और बताया था जिसमें मैंने कहा था कि भया यह आपका simple space की तरह काम कर लीजे और इसके count कर लीजे जब यह होगा तो इसके count कर लेंगे तो यानि इसी में से ढूंडा जाएगा इसको तो जब some even है तो हमें मालूम है some even होगा तो दोनों या तो odd होंगे या दोनों even होंगे तो इसकी probability बोला ना दोनों odd होंगे तो उसके तरीके कितने होंगे 6C2 यह आपने calculation कर दिया और answer 3 by 5 बिटा देखे बहुत most repeated question है यह कई बार exam में पूछा गया है जिसमें इस बार भी UP board की दो जारती इसकी प्रिक्षा में question आया था लेकिन यहां पर थोड़ा change हो जाता है तो इसमें बस आपको करना क्या है कि इस सब्सक्राइब अगर इस question में यह ना लिखा होता सम इवन इसको अटा तो इसमें लिखा होता देन फाइंड दा प्रॉबिल्टी बोथ और और तो फिर answer क्या होता है इसका answer क्या होगा 11C2 और दोनों और आजाएं तो क्या होगा 6C2 यह answer हो जाता लेकिन उन्होंने कहा है कि उनका जो सम है वो इवन हो रहा है तो सम इवन कब होगा सम इवन किन कितने केस में होगा एक तो इसमें होगा और एक इसमें हो इन छै में कोई भी दो आप इंटीजर लोगे और उनको एड़ करोगे तो आपका सम इवन होगा तो वो टोटल इतने केस हो गया मतलब सम इवन आले टोटल जैसे मैंने का नहीं कितने सौ कितने पांतुक्त दोनों जोड दो इसमें भी होगा इसमें भी इभान होगा इसमें से कोई भी 2 चुनोंगे और उनको एड नोगे तो सम इवन होतो में जांडने नी यहांक्ट it हुआ है और और अगर daa m अगर यहां पर क्वेश्चन में चेंज करने बहुत इंटीजर आर इवन तब क्या करो गया तब बोत आर इवन का मनलब क्या हुआ यह भी हो जाएगा तब क्या हो जाएगा फाइप सी टू और यह टोटल इन दोनों को एड़ करना पड़ेगा यहां पर आपको यह समझना हम जो केवल जो बताया जा रहा है उस पर ध्यान दीजे इस क्वेश्चन में कभी भी करना अगर मैं इसको बढ़ा दू तो वन से माली जैसको हमने कर दिया 21 तो एक काम करोगे एक से 20 तक पहले बताओ कितने इंटीजर होते हैं मतलब 6 इवन होते हैं सुरी 10 और जब यह और नमबर होगा ना तो यह अँडिन नमबर की लिस्ट में जाएगा तो यानि हमारे 11 और नमबर और इंटीजर होंगे और 10 और अगर क्या रहा है कि उनका सम इवन है तो आप केवल क्या करना वह जो 11 और हैं उनमें से दो लोगे तो आपका सम इवन आएगा तो 11 तो इतने तर है वह हो गया अगर बताओं यहां पर लिखनें बहुत इंटीजर्स और इवन है तब क्या करोगे बूलो तब क्या होगा बूलो तब यह आंसर हो जाएगा 5C2 डिवाइड में 6C2 डिवाइड प्लस 5C2 और यह कैल्कुलेशन करके आप निकाल लो इसको 1 इंटू 2 लिया वो कट किया और कितना अग्यां सथ्री बाइफाइड है कि अधर देखे अगर मान लीजे मैंने इसमें कहा कि जो कुष्चन था वन तो इलेवन उसमें कहा था अभी यहां पर क्या दिया प्रोड़क्ट इजी वन कि अधर देखें क्विश्चन में यह या नहीं गया है हुआ है हुआ है हुआ है वह ने बाशा में दिया उसको इससे बना दी अधर इसकांसर क्या होगा मालूम है जीरो होगा क्यों होगा क्यों होगा जीरो पहले बताओ दो नंबर का प्रोड़क्ट निकालना अगर इवन आ रहा है तो इवन आने के लिए यह बताओ आप यह बताओ दो नंबर इवन मल्टिप्लाई करने पर इवन कब आएगा जीरो अभी रूचो दोनों क्या होंगे बोलो अगर यहां पर बिटा देखो यहां पर बोत और और इंटिजर देखे टू इंटू फाइव आपका दो नंबर का प्रोड़क्ट अगर इवन आता है तो उसका कारण दोनों यह तो प्रोड़क्ट इवन तभी होगा जब बोत आर क्या होंगे इवन होंगे दोनों सम ओंगे यह कह सकते हैं यह कह सकते हैं वन और एंड वन और इवन थी चैके तो बोत एवन के लिए क्या हो गारो कि कितने इवन एक से लेकर 11 के पीछ में पांच है पांच इवन है और च्छे और यह तभी टोटल कितना हो रहा है 11 ठीक है तो बहुत इवन के लिए क्या होगा फाइव सी टू प्लस और लगाए प्लस और वन और यानि इसमें से आएगा सी पता मुझक कि एव इन्टो कितना होगा लगा फाइव सीवर तो यह पेटा खक्लम और हमारा दिन्खाइगा पाइव सी टू अए अफिन5 वर और इूपर क्या होगा ओने जूपर हमारा हमें आम का महलूम है अए Привет Cause कि अब देख्या होगा यहां पर यह सवाल में यह हो रहा है यह उने का मलब उनका प्रोड़क्ट और सुरी इवन आ तो प्रोड़क्ट इवन आएगा तो इवन आने में दोनों के दोनों हम और नहीं ले सकते हैं तो इसके जो तरीके होंगे वह जीरो होंगे यानि जिसकी बात कर रहा है बहुत इंटीजर एक भी तरीका नहीं है वहिए यह आपके सामने दो इचीज बनेंगी दोनों का पांस से बड़ा नंबर ठीक है पांच और शे तो मैंने आएगा इसकी क्या प्रॉबिल्टी तो यह हो गया दो अब उसका काउंट इन होगा साथ से बड़ा नंबर को यह होता ही नहीं तो उसका जीरो हो जाएगा अगर यहां पे लिखा होता है वहुत आर इवन इंटीजर इसका आंसर निकल जाएगा इसका अंसर क्या होगा बोलो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल किया जाता है बिटा इधर सुन लीजे मैंने जो आपको बताया है उस पर ज़रा फोकस करिए उस पर ज़रा ध्यान से सुनिएगा कि कभी भी आपको इस टाइब के सवाल वह होता है यानि तुम्हारे दिमाग में एक बात सेव हो जानी चाहिए कि जो सम इवन है वो किस कंडिशन में आना चाहिए तो दोनों जब नंबर हमारे इंडिजर और होंगे दो और नंबर को एड करोगे उनको जोडने पर कोई भी दो नंबर ले रहे हैं उनको एड करने पर क्या होग यह ख़ँ से नंबर ले रही है तो में पांच में पता नहीं कौन से दो आ हुँ हुआ और उन्हें पता नहीं कौन से दो आ करता है चेस्ट यह हो जाएंगे जैसे मेंडेने का 100 के 100 पांस्के लाइगा इसमें भी समाईेगा कुंड करा तो यह dato में एक कुश्चन है इस कुश्चन को जरा देखेंगे देखते हैं कितने बच्चे लगा पाते हैं इस कुश्चन को जरा देखेंगे प्रैक्टिस पर करेगा बेटा मैंने गाना प्रॉबभी लिटी मैं आपको बेज रूल वाला जो फंडा होता है सबसे खतरना होता है लेकिन उसको बहुत भाट बहुतिरीन तरीके से बताएं या उसमें वह इसलिए आसान है यह कुछ है सवाल हो इसमें ज़्यादा तर उसी क देखे रहा है और जो सिक्स नंबर का है यह उसी से होगा बेज रूल से चलो दूसरा क्विश्चन देखेंगे अब हम जिसको बोलने इस क्विश्चन को देखेंगे यह सीट का पहला क्विश्चन है थोड़ा और कॉंसेफ्ट स्ट्रॉंग हो जाएगा देखलो इदर यह वा समझना है चलो इस सवाल पर अभी हम बात कर रहें इससे पहले जो स्क्विश्चन हमने बताया सब चीज हो जाती है प्रेक्टिस से थोड़ा साथ दिक्कत होगी लेकिन आपको आ जाएगा अगर आपको अपने आप पर भरोसा है कहने का मतलब से पहले अंदर से पुरा क्रावंतासी खट्ड़ी से दोनु पत्ते यह दि डाइमंड आ हरें सरी दोनों पत्ते कि आ रहे रेड़ क्या रिआ dabei क्या का मैंने लिए इस में लिए अधा समें अब बताव कितना अंसर होगा इसका केस लिखोगे ना दोनों डायमंड निकालो दोनों आपके डायमंड ही आ रहे हैं तब वह ही हमारा सेंपल स्पेस है वह जो बनेगा उसका जो काउंट होगा अब उसमें से आप यह क्वेश्चन में गिवन है कि यदि दोनों पत्ते क्या सब्सक्राइक कर रहे हैं तो अब हम क्या कर रहे हैं फिर उसमें से दो पते यहां पर सब्सक्राइब हो है यह आपने जो है बोट आर डायमंड इसको जरह समझेगा कुछ्छन में थोड़ा सा रेड़ कार्ड पूल रहे थे क्या निकल ला है रेड़ और दूनु हमारी क्या होंगे किंग आजें सिक्क्या प्रॉबिल्टी जरह देखेगा सुनिए के देर यहां पर क्वेश्चन में कहा जा रहा है इसको जरह दिमाग लगाएना होगा और समझना होगा कि रेड़ इसका क्या मतलब है इसका क्या मतलब है जो नीचे लिखा होता है इसका मतलब जैसे अगर हमने लिख दिया सम इस इवन इसका मतलब क्या हुआ यह चीज अगर हो रही है तो फिर इसके हो नहीं प्रॉबिल्टी यदि रेड़ कार्ड आता है तो उसमें से हम दो पत्ते निकाल लें दोनों आपके किंग होंगे इसकी क्या प्रॉबिल्टी हो इसका handwriting क्या हुआ है तो रेड़ गाड कितने होगा बोलो 26 कि यह और दोनों तो कितना होगा इसमें कितनी किंग होंगे अब यह है आपके 26 रेड निकल लेड़े है तो 26 रेड़ काड़ में डोडो कितनी किंग होंगे चार नहीं होंगे यार दो होंगे दो ब्लेक वाले होंगे यह 2C2 यह कैलकुलेशन कर लेना आ गया चलिए आईए इस कुश्चन पर बात करेंगे जो आपके सामने लिखा हुआ है इस कुश्चन में क्या कहा जा रहा है एंड बी आर इंडिपेंडेंट यह बहुत इंडिपेंडेंट है इंडिपेंडेंट है स्वतंत्र घटनाएं है कुछ आया इसका अंसर इनमें से कौन सब्सक्राइए देगे अब आपको बता देए पहले बेड़ा देखो सिंगल ऑप्स इसको कैसे काल्कुल है यह दो छोड़ ऑफ सन बात की बात तक इसको अगर हम बात करेंगा अगर मालोगों हे यह दॉसकाइफ किन होगा होगा पी ये बाइब कितना होगा पी ये होगा कि नी होगा क्यूं कुल बताया था इंडिपेंडडेंट इवेंट में डिवाइड में कुछ भी लिखेगा कोई फरक नहीं पड़ेगा इप्ट्र निडालेगा उसकी जो प्रॉबिल्टी जितनी पहले थी उतनी बनी रहेगी यह है तो अभी वह इंडिपेंडेंट ही होंगी याद कीजिए मैंने कहा था के और इंडिपेंडेंट ने इवेंट गिवन और यहां पर एफ न ही पर कोई परक ने पड़ेगा वह इसका मलब बताऊगे ये की निए बोलो आरे का ना फियेस न कैसे बार कि रिवाइड में ये इंडिपेंडीन यह सब बुडिंडेंडेंड होती है अगर यह आ यहां प्र होगा पी को लोगा और आप रणा जानते हो कि यह कितना 231-2 जरी आना गलत हो यह कैसे निकलेगा कि यह वो गलत है वाट ठेक है यह उछलोड प्रफ करेक्ट ही els यहां तक ही बात खत्म होंगे तो आप सब्सक्राइब अभी टैकान एक पर मैंने का तो यह आईगा ऊपको बड़ातो ज़न्य यह बताई है यह सिरे क्या होगा पी ए अपन ए यूनियन भी पी क्या होगा इंदोनों का इंट्रसेक्शन एंट्रसेक्शन इंदोनों का इंट्रसेक्शन की प्रॉबबिल्टी बताए क्या होगा यह तो चलो समझ में आ इधर देखो आप आपको बता दें सुनिएगा बिटा आप बच्चों को बता दें जरह यह बताईए जो सेट वाला है वह प्रॉपिल्टी का यूनियन का कॉंसेप्ट है देखे उधर जैसे मान लीजे मैंने कहा ए हो गया 123 और बी हो गया मान लीजे 256 तो यूनियन करो कितना आएगा यूनियन करो कितना आएगा 12356 अब उसका एक के साथ इंटरसेक्शन करो कितना आएगा कितना आएगा बोलो 256 इन दोनों में इंटरसेक्शन करें कितना आएगा इंटरसेक्शन की बात कर रहे हैं यह तो आएगा यानि यह तो आएगा अरे बोलो यह आएगा तो यह द्यान रखना विटा आप खुद देखो ए और बी ए यूनियन बी का मतलब यह हो गया पूरा कि यह पूरा एंटरसेक्शन यह यूनियन लगा है यहां पे इंटरेक्शन किया आ यहांपर दोनों में कौमन गया तो यह आपका answer A होगा यहां पर लिखेंगे B intersection A union B क्या है बोलो क्या आएगा B A intersection A union B union C क्या आएगा बोलो यह union जितने भी होंगे इन दोनों में जो common है वो ही तो आएगा कौन इन में, कौन आए इननों में common क्या है इननों में common क्या है वैसी बतेसे यहां पर इन दोन में common क्या है दो है इसको के लिक देंगे नीचे पीए एंटू पीवी तो यह कैंसिल हो गया और यह वह पीवी कितना है वन भाई सेक्स नौट पॉसिबल यह पॉसिबल नहीं है क्योंकि प्रॉबेबिलिटी किसी की भी बात करोगे वह हमें सब वन से कम ही आने चाहिए इसलिए यह चीज नहीं निकाली जा सकती है यह कुछ पर नहीं कैलकुलेट हो पाएगा तो यह देखा जाएं तो बहुत थेओरिटिकल कुष्टन था यहीं से समझ में आरा था पीए नहीं है यहां समझ में आरा पीए वन भाई तरह यह बिल्कुल सही है तो यह हमारा आंसर क्रेक्ट हो गया एक लास्ट कुष्टन और देख ल हैं इसमें कोई ऐसा ना सोचो कि हम थोड़ा उस लेबल वह इतने ही नौलेज से सॉल्व हो रहे हैं अभी है तो और भी चीजह हैं लेकिन वह थोड़ा बता रहे हैं जितनी आपको दी है मैंने उस नौलेज के दम से सवाल वो रहे हैं तो मारा कॉन्पिटेंस बहुत हाई लेबल पर पहुंच जाएगा तो कि एक साधरन सवाल नहीं है जई में का कुश्चन है को तिकत नहीं तुट करिए दूसरा पूर्ट कुश्चन जरह लगा कि दिखाई बस देखेंगे एक वेश्चन में जरह देखेंगा बैए कुश्चन एक से ज़्यादा ऑप्सन सही होगा क्योंकि क्विश्चन आईटी जेई का है चेडवान दोहजार बारा यह अपने सवाल इसलिए लिए तुमारे अंदर एक डर खतम हो जाए कि ऐसा नहीं है अगर कॉंसेप्ट स्ट्रॉंग है तो कोई भी एक्जाम हो आप उसे क बंड़ा कमजोर है इसलिए आप सवालों की संख्या कितनी भी बढ़ा लीजिए आप नहीं कर पाएंगे नेक्स्ट कुश्चन आप इसका कॉंसेट्ट कर देंगे जैसे मैंने आपको नौ फॉर्मले से ही हो रहा है कोई दम नहीं क्विश्चन जितनी नौलेज दियो ती से से कहेंगे इंडिपेंडेंट हों तो यहां से दो नौलेज दी है ठीक हका है यहां से गाम करेंगे पी एक्स-टेंडेस के जो लिखा है य स्का मतलब है PX intersection Y divide में PY और यह हमारा बेटा 1 by 2 दिया है PX intersection Y और यह हमारा PY हो गया यह हमारी first equation हो गई दूसरा हमारा PY by X कितना होगा Y by X कितना होगा बोलो दोनों क्या intersection divide में PX और यह हमारा दिया है 1 by 3 और PX intersection Y is equal to PX कि यह हमारी सेकड़ी क्वेशन हो गए और यह दिया है यार प्लिए प्लिया समझ में नहीं आ रहा कैसे किया जाए तो एक गाम किया जाए दीख है यहां पर एक्स इंटरसेक्शन वाइं रख देंगे अरे आजाएगा PY भी आजाएगा PX भी आजाएगा कितना मज़िदार question हो गया PY is equal to होगा यह आपका बताएए यह होगा इधर हम cross multiply कर देते हैं 2 times PX intersection Y तो 2 times PX intersection Y कितना है 1 by 6 और यह आपका PY जो होगा हमारा 1 by 3 होगा इधर से हमारा PX कितना होगा मेरे बच्चो cross multiply करो 3 होगा PX intersection Y X intersection Y कितना होगा X intersection Y 1 by 6 PX is equal to 1 by 2 कभी इंदोनों को into कर दें दोनों को into कर दिये जाए तो यह 1 by 2 1 by 3 कितना आ रहा है किसके एक को आ रहा है तो यह तो so